अब बेलकम बैक तो दे चैनल आज मैं आपके लिए स्टुफट ब्रेड पोड़ा की रेसिपी लेकर रही हूं यह मिनी ब्रेड पोड़ा हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं मैंने एक बॉल में टू पोटैटोस लिए जो बॉल करके मैंने ग्रेट कर लिये थे उसके बाद मैं इसमें एक अनियन डाल रहे हूं चॉप इसके बाद मैं इसमें सॉल डाल रहे हूं वन टीस्पून सॉल डाला है मैंने इसके अंदर इसके बाद मैंने रेट चिली पाउडर लिया हाफ टीस्पून इसके बाद धनिया पाउडर लिया मैंने वन टीस्पून आप टीस्पून नम्चूर डाला और इसके बाद में धनिया डाली चॉप्ट अब इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से यह हम स्टॉफिंग बना रहे हैं जैसे मार्केट में आपको मिलते हैं ब्रेट पोकोड़े जिसमें आलू भरे होते हैं वैसे ही मैं बना रही हूँ देखिए जो फिल यह कर्णियों अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे इसके लांस जो हैं वह सारे कर देंगे आब टीज्पून ए राध टीश्पून आप्टयश्पून judula मैंने दौता में ठीज्पून रम्चूल दाला शीन आप टीश्पून एंज्पून जो मांचूर म्चूर श्वारा दंग अब ही पानी फोड़ाखोड़ा करें रहें समय कर यह इसा आपुर मैस्छार फ्यरओन रीजों इसके मिंकोर कर समय करदें लेगे बहुत ज़्यादा हमें थीक भी नहीं रखना बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है नॉर्मल होना चाहिए इसका बैटल यह देखिए अच्छी तरह मिक्स कर रहे हूं मैं इसको यह हो चुका है हमारा अब मैंने ब्रेट स्लाइस लिया है मैं ब्राउन ब्रेट ले रहे ह इसके अंधर मैं इसको पूरा फैल आरहे हूं जो अंदर की फिलिंग थी ना आलू वली वो मैं इसको इसमें फिल कर रहे हूं अच्छी तरह से आए, पर और जूए, और चूँ, आए, आए, एच्छी तरह से फिलो गए, पतली लेयरी मफिलनानी हे उपनाई सरी अपर आज है मैंने अब मैं उसमें दूसरा ब्रेट स्लाइस रख रहे हूं इसको प्रेस कर दिया है विसके पीसीज कर लेंगे हम पोर पीसीज कर लेंगे इसके यह देखे है सिदर के पोर पीसीज कर लेंगे अब यह जो हमने बेसन का घुल बनाया है इसके अंदर एक एक पीस को ऐसे ड्रेस करके उसके बाद डिप करके इसको फ्राइ करेंगे ऐसे करके इसको अच्छी तरह से डिप कर लेना है ताकि चारो साइट से इसका जो है बेसन लग जाए इसके उपर अब इसको पैंने डाल दिया ओयल मैंने पहले गरम करके रखा था अब मैं इसमें डाल दी जा रही हूं कि अधिए इसको डिल फ्राइ कर लेंगे हम खाने में इतना मज़ा आएगा आपको बहुत ही मज़ा आएगा बहुत टेस्टी बनते हैं इसके उपर भी और डाल देंगे इसकी साइड चेंज कर देंगे एक साइड से फ्राइ हो चुके आएगे अब दूसरी साइड चेंज कर रहे हुए इसके ऐसे अब दूसरी साइड से भी फ्राइग कर रहे हुए अब दूसरी साइड से भी फ्राइग कर रहे हुए चाय के साथ यह बहुत टेस्टी लगते हैं आप डिक्ट्वास में भी खा सकते हैं इसको और इवनिंग स्नैक के रूप में भी आप खा सकते हैं इसको बहुत टेस्टी लगते हैं ग्रीन चटनी और सॉस के साथ यह बहुत टेस्टी लगते हैं और साथ में गर्म चाय हो तो और ही मज़ा आजाता है इसको साथ साथ देखते रहना है प्लटा के जलना जाए जो गैस है वो तो तेजी रखने पड़ेगी थोड़ी नहीं तो ऑईल जादा आजएगा इसमें यह देखिए अब यह बन कर रेडी हो गए है मैं इसको निकाल लूँगी ऑईल में से थोड़ी दर साइड में रखके ताकि इसका ऑईल जो अच्छी तरह निकल जाए बीट में से यह निकालती है मैंने और बाकी के दो भी यह निकाल रही हुँ मैं यह देखिए लग रहा है ना टेस्टी टेस्टी कितना अच्छा कलर आया है खाने में तो और भी जादर टेस्टी है आप इसको ट्राय ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके बताना कि कैसे बने यह देखिए प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो दे चैनल थैंक यू सो मच पर वाचिंग झाल थैंक यह जो, तो चाल आया है